हालो एब्रीवान वेलकम टू सिबिल सर्विस कंदर तो अजी आमें स्टार्ट करिवा डे थ्री तो डे थ्री रे आमें डिस्कॉस करिवा चाप्टर नॉंबर फाइल याट इस इंडियान म्यूजिक तो इंडियान म्यूजिक रे आमें इंडियान म्यूजिक आमें कौन पाइ अमें ौबर करी ज़िगा अ अवले पो नीज भोली जीगो हमें जमत्य डिसकोस करते लेंegan आर्च युकोस करते लें सेकेंडरी प्रेंच्टिक्टर्थेसि टो आज ही हमें १ीसकोस करिवा हमें कभर करिया थमिंदियंडने मियंजिकनißtक पडिएक पडिवां जीँडियो आदिकमा से सचे कलिया हुँ नियंदर्थ तार वेसिक बा कंसेप्चुल पाट्टा को आमें पड़िवा ताप रे जो सोरो रागो तालो थाट एसे बुजिन सो देखिवा ताप रे अधर कॉंपोनेंट अप रागो प्रेनेक्स्ट। इंपोरनेटट रे यह ला? क्लासिकेशन औ अव धिन्डियान म्यूजिक हिंदूस्थानैक्ल ब्र प्लासिकल म्यूजिक और कंणाटिक आपरे modern development in music, community related to music, तो एबे आमें जिवां chapter कुँँँ, तो मुँ पुणि आसली code ही आसली, 29 page को मुझी भी, तो मुँ पुणि आपरे 29 page, मुँ ख्लिक कली, समस्त एड़े apply करिवो, जिए PDF यूज कर्छो, तो 29 page गला परे मुँ च्याप्टर नवर 3 को कली, जिए 3 नुओ 5, च्याप्टर नवर 5, performing art, तो Indian music रे क्लिक कली, देखो यू पिक्चर को भी देखो, जो जिनसों, देखो जो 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 से जिनसों को त्राइ करिवो, कौन करिया पें, अब्जोर्ब करिया पें, अब्जोर्ब कर ले तो में बहुत सरा जिनसों जानी करिवो, ओके देखो मोगुड, ताबला, कर्ताल, शरोड, डंबुरू, साहनी, ना ना ना, तो ये सबु जानी थिलो, ताब्रे देखो इंडियान म्योजिक पड़ीवा, तो इंडियान म्योजिक रे आमें, फास्ट कॉन्ड पड़ीवा, आमें डिस्कास कर दले नी, तो येवे आमें आमर चुक कुल्चर चे, आर्ट अट कुल्चर, आमें चुक पड़ू छे, चुक कॉल्चुराल आस्पेक्ट कु जुदिया में देखिवा, म्योजिक इज दा सॉल अफ एनी कॉल्चर, एंडिया हाज, हाड़े लंग ट्राडिशन अफ म्योजिकल इंजनुईटी, इट इस सुनिति पो, ब्रह्महर सुबोची सुन, अंग साई नाद, तो से जु नाद ब्रह्मह जोग छी, साई जिन्षड़को एतरे मेंशन करा जैची, ता अप्रे देखा, ए म्यूजिकल इंस्टूमेंट, सेवेन होल फ्लूट, हब बिन रेकवर्ड, फ्रम दे साइट अफ इस वान अब दा अल्डेस्ट इन वाल हिस्ट्री, तो कोई कोई जिन्षो अब्जर्ब कोड़ा जैथिला, वा रिकवर कोड़ा जैथिला, ताको देखिवो, ता प्रे लिटररी ट्रेसेस अफ म्यूजिक क्यान बी फांड फांड फांस ताइम इन 2000 यर्स एगो इन वेदिक ताइम, तो आल्ल दा सेवेन नोट्स अब दा रागो खरा खरा हरा प्रियाग क्यान बी फांड इन डिसेंडिंग अडरी साम बेदो, तो साम बेदो रभी रिप्रेजेंटेशन रही ची, ता साइन्स अफ म्यूजिक इज काल गंधर्ब बेदो, तो कुस्चेन आशिवो, सा आमें देखी तरे पिक्चर आशे भिनारों इंस्टुमेंटरों जो पाट अची इसे पाट पुड आको मेंशन कोठी ही ची, अईत्रेयों अरणयों को, सब्बू कट आओडे प्रिलिम्रों कुस्चेन, जयमाइन्यों ब्रामनों स्पीक्स कलेक्टिवली अब दा द्यान्स मुजिक, देन मुजिकोलोगिस्ट पॉपट थियोरी इस अबाउट दा वाल अम, अम यू को हुचुन दि, अम करीकी यू उचाराना को हुचुन दि, अम बेइंग दा सोर्स अब आल रागोज एंड नोट, सो पाणिनी इन 4th century BC, मेट दा फास्ट प्रपर रेफरेंस तु ओव दा आखी, बेइंग both the first reference to musical theory वाज डीसकस्ट सबसारी, सबौट फास्ट रेफरेंस तु मूजिकल थियोरी कों टि, डिस्कोल धां भरत मोसं आम माम राखी, जू लेखरत दा लाथुनह एंग दलने। को उक राज्य वावाज को इंक एंडर तिल में में न्सारmee करूँब कॉँमेंट रे तो में इंट्रो डॉक्शन कोले इंडियान म्यूजिक कूँ धापर्या म्यूजिक जोन्हों इंडियान म्यूजिक जो लेखिवा हिस्ट्री क्यों जोदी आमें देखिवा यह आमें हिस्टी पाठकु जिवा तो आमें जोदी देखिवा बहुत सरा डेवलोपमेंट इतला इंडियन म्यूजिक रहे तो एट लेखाईच देख़ा एलाट अब डेवलोपमेंट इन म्यूजिक स्टीम फ्रम वें प्लेड डिवोचनल साइट इस ताइप अप रिट्यूलिस्टिक म्यूजिक वाज दिस्पलेड इन दा लेटर वेदिक प्रियोड थो ए ताइप अप म्यूजिक संगम विच इंबल्ब चांटिंग वर्शेश वेर उजुवाली सेट तो मूजिक पाइटर्ण इवें दा एपिक्स वियार सेट तो बी नियारेटिव टाइप कॉल्ड जयतिगन तो फास्ट वार्क आमें कोटी क्लारिफाई करते ले मां एलाबरेटेटेटेटेटेटे ले ना भारतास नट्योसास्त्रों तो ये कौन-कौन कॉंटेंड कोर्ची याको जान 22 का कैण लेक्स तो高 सुम क Cr ाव इनम इवें टालby को 20 इनमन स्शुटि शीक्स च। शीक्स का च्रीपम कोर्क चाले स।।। तछ्यदेव जादाग चीतीतो टाफ्ति चोंतित चेंडेफ प्रक जामीन सुर्ट पृटर्ण त।। टैक्स हैं परेटेटेटेटेटे क्या चि दा क्लासिक टेक्स्ट अन म्यूजिक दा संगीत रत्ना करो तो संगीत रत्ना करो की लेखतेले शारण गदव एड़ा भी कुछ्टेन फिल्लिम पहीं सेकेंड डेड यह जी विवुद माने कॉन कले समर्थन कले तो संगीत रत्ना करो कॉन कॉन अची ताकु तुम्हें पडिवो मुद डिटेल जाओ नी ता प्रे देखा एड़ी लेखाईची बिरह देशी एड़ा भी कॉन देखिवो तो अधर इंपोते टेख्ट इंपरेट टेक्सित प्रेट वर स्वरमयला कला निधी रिटेन राममत्यों प्रेट यह जी प्रिमरील विद रागश। देन चतुर्दंडी प्रकासिक रिटेन बाइ बेंकटा मखिन इन 17th century is also famous for important information on Carnatic Musicology. तो चतुर्दंडी प्रकासिक is associated with Carnatic Musicology. During the ancient and early medieval period, evidence can be found on the existence of Guru Kula where student lived with the teacher in order to become a master in the art of music. तो Guru Kula system जितावड़ा में वाट देखिले Guru Kula माने एठीकॉन ना इतीकॉन इतीज आश्रम system बा हर्मिटेज system embedded with Guru Sissha tradition. In ancient period, the teacher or master were says and the student had to live in Hermit for 12 years and get the knowledge by serving the master. Then Hermitage was given patronage by the king and wealthy person of the society. So life in the Hermitage was rigorous, pensive and full of knowledge through direct experience. Then all student whether a prince or commander were meted out with the same treatment, there was no discrimination. So the change in tenor of music came with the effect of Persian element. This influx of Islamic and Persian element changed the face of North Indian music. For example, Dhrupad or the devotional style of singing patronized by the rulers transformed into Dhrupad style by the 15th century. By the 17th century, new form of Hindustani music had evolved which is called Khayal style. This is very important. Further, many more styles of folk singing emerged. So Indian music has got the origin of Indian music. ती टुसी पर रागव इथरे मेंसो नहीं छी थरे एक्जांपुल नहीं पर रहें पर ब्रिहद उसी रिटेन इन सांस्कृट बीटी 6th to 8th century by मतंग फकोस्ट उन्दा डेफिनेशन अब दा वार्ड रागो अधर इंपोर्टन टेक्स्ट अब देस्पिरियोड इस स्वरो मेला कला निधी रिटेन वाइ राममत्य इन 16th century विच एगें डिल्स प्राइमेरीली विद रागो तापरे चतुर दंडी प्रकासिक तो एटा में करनाटिक मैथ्योलोजिक बेस करी कि तापरे गुरुकुल सिस्टम देखिले तापरे आमरो 15th 17th century दुरुपद स्टाइल आशिला परे तापरे देरे-देरे कॉन अला इबल बला आवोटे हिंदुस्तानी म्योजिक कॉन खया आलो तो अनाटमी अप इंडियान म्योजिक त्राकोही आमें धानी टोटाल अमरो के तरा, सारे गामा पा धानी टोटाल शात्रा तरनु से शात्र क कूद्लो होइल वा कौन कोई भरे वा, स्वरो गै Nuris raptor कि अमें स्वरो परे वा करेंटली दा नोटेशनाल सिस्टम अफ हिंदुस्तान म्यूजिक इज डिफाइड वाई धीज आभरिवेटेड स्वरो सा रे गामा बाधा नी सभेन स्वरो टुगेदर कल सब्तक और सर्गम तो सर्गम मने कौन टोटाल अमर सात्रा स्वरो को आमें विसेगी जेतवले कोईचे तक आमें स्वर्गम कोईचे हि लिष्टेड इज पीज यूजिंग फोलोइंग नेम तो सा मने कौन सजडा, रे मने रिषव गामाने गाणनल म्ने ममाध्योम पमने पचोम धा मने धवित्यो नी कोसा , निसब्द मने काणmeal सब्टोनिक धावित्य मने सब्मेडियांट डमिनियांट मने पंचमो सचधा मने ट्टोनिक रिसव मने सुप्वत की गांधार मने मेडियांट आब मद्योम मने सब डमिनाट तो यहार याकु पुर्या बेसी एंफासिस नो करी कि जोस्ट तम्हें सोरो मने जाइनलो सोरो इवड़ा हैला सोरो सारे गामा पाधानी सब्तक बा सरगम कुभुजिलो ताप्रे दा सोरो डिफर प्रम सुर्ति आमें जो सुर्ति पोडिति ले ठीके आगरू स सुर्ति साइतो स्वरो डिपर को रेकांट पही न शुट्थी इस दा स्मोलेस्ट ग्रेडेशन अफड़ासिन अफड़ाशन प्रेज त्वालिटि अफटो त्व्रीटि आधाटि व्रीटि प्र्याशन आउट पांचड आख़ विक्रित शौरो सारे गामा पाधानी आर सु आवे स्वरो देखेलो राग यह उड़ा क्ण आनाडमिक नाडमिक हुझे आमें, लगु आकॉम्पख़ेन्ट तो एब आमें देखेवा रागँ रागँ मनस्स्या मनस्स्क्रित वर्इमें क्णिल रागेज़्र दूर्इ सांस्क्रिट वर्इम्ड 최व रागँ सेदे नलैसे ṣ This तो ता माने कुण ना डिलाइट और दा हपी एड साटिस्फाई ए पस्टन, दा रागो फर्म ए बेसिस अफ मेलोडी, वायल दा तालो विकॉम दा बेसिस अफ रिदीम तो रागो आमें पोड़ुचे रागो उड़ा बहुत वाने केते टाइप रो देखो रागो, सुधो रागो, छायल लग रागो, संकिर्न रागो तापरे तालो यह जुद तालो कथा कुखा हुची से तालो कुण नेकी से कणक हुची आउतर देखो रागो मने कॉन ना बेसिस अफ मेलोडी बट तालो मने कॉन ना बेसिस अफ रिदिम इच मेलोडिक स्ट्रॉक्चर अब दा रागो है सम्थिंग सिमिलार तु दिस्टिंक पॉस्टनालिटी सब्जेक्ट और मूड इभक्त बाइदा सांड तो बेसिक अलिमेंट नेसिसरी पर अब दा रागो इस दा नोट अन विच दे आर बेस्ट एकोडिंग टु दे नंबर अफ नोट इन दा रागो देर थ्री मेन जातिस और काटागोरी तो यह सब पूरा डिटेल जानिवा दर्कार ने यह सब कुस्चेन केवे भी पचार लेवी तुमें जे तुमें प्राक्ट ता परे देखा एज रागो टाइम सेशन मूड रागो मने एड़ा कॉन भाहरव एड़ा हिंदल दिपको मेग श्री मलकुस यह वड़ा भी यहते दर्कार ने तो रशो कॉन जानिवा नियाते दर्कार रशो मने कॉन रिजल विहांड दे क्रियेशन अफ रागो वाज तु दो इभाक दा एमोसिनल रेसपनशेश इन पौफ पर्फोर पफामर अड ओडियांसे इज इमोसाण विच इभाक थो सींगी इड प्लेइग इन इंस्तूमेंट को रशो तो जो आमरो रागो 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 र feel an emotion through someone else art even though they are free from limitation of personal feeling initially there were eight rosh but later another rosh called the santo rosh was added to make nine rosh or nine rosh so total एसोबु जिन्शो दरकार नहीं खाली तमें राग्ग रशो एसोबु जिन्शो मनरक्ष ताड़ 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 अगटे कौन्ड रिधिम जो कोई तिले दा रिधिमिक grouping of beat are called talo this rhythmical cycle range from 3 to 108 bit according to the concept of talo the musical time is divided into simple and complicated meter the theory of the time measurement is not similar in hindustani and carnatic music the unique point about concept of talo is that it is independent of the music that accompanies it and it has own division the tempo of talo which keep the uniformity of the time span is called lawyer time measurement is not similar in hindustani carnatic music the unique point about concept of talo is that it is independent of of the music that accompanies it which is definitely music suppose मुँ गित्तो गाईली music मुझ है गाईली सिंगीं कली शेत्ते वड़कु वड़कु कॉड़कु कॉड़कू और ब्यागराउंड रे dalष चैड़ी , थाड़ी। धाड़ी स्थीप्टन स्यक्सिंट बाग्डवार्देंध चैड़े। प्रेज़ी प्रेजिक is VOC कायए खलत थाड़े। vaccin G120iden घट्टि क्ली जी प्यूरी फिज बालत थाड़े। जुत बाड़ीय। इन दा फिल्ड अप नौर्थ इंडियान क्लासिकल म्यूजिक इच वान अप दा सेवराल ट्रादिशनल रागो इज बेस्ट अन और इज वेरियोशन अप टेन बेसिक थाट और म्यूजिकल स्केल और फ्रेमवर एधार क्यान अनली वी संग इन आरोही अज दा नौर्ट और कॉंपोजड इन दा असेंडिंग अडर तो थाट खली जो स्ट्रान थाट बल्यूड जिन्सों अची आउ किछी जानिवा दर करने समय समय भी पूरा एत्ते दर करने इच रागो हाज़े स्पेसिफिक टाइम टाइम बेस कोरिके होची अपर अधर कॉंपोनेंट अप राग कालव स्ट्राइम जो स्ट्क हुआ झाकई कोनें अबस। हैन प्रीकल उस्ट हन ब्लाइम आख तम एंग अर्णति य जोन्सी जो specific melodic presentation in succession in which a pattern is followed. For example, the combination of sarega, gamma, mappa, dha, etc. In this combination, we see the alonkar in which three note in succession are used each time. The basis of difference जोदिया आमें देखिवा, थाट आउ रागो वित्रे, टोटाल अमरो बारोड़ा स्वरो अची, बट रागो बिलों तु दा जेनर अरग थाट. Number of note जोदिया आमें देखिवा, थाट मुस्ट ऑफ 7 notes in it, रागो मुस्ट ऑफ, at least 5 notes in it. It only हाज आरःहो और अस्थे जाइंड भिन अभ़ रोडोड़ा मलोडी इस नो निसारी for that to be melodious as they're not song that, but रागोस आर शानग and hence they are melodious. इंपोर्टा buckets अप्रिक्पिकेसन पर इंडियान्यूजिक तो औरकम्हां देचे खरच्छनूपन क्लाशिकल्च ल प्रफ्रकम्हार्व Bennett म्यूजिक क्लासिकल म्यूजिक हला दीटा है हिंदुस्ता नहीं आओ करनाटी फॉल्क म्यूजिक बहुत सरा आओ छी गोट्टे तो आमें काटेगोरी करी चे ता प्रेव फ्यूजन अब क्लासिक और फॉल्क म्यूजिक ताक्व आसोशेट को लाखिए सुगम संबिद आओ अबील संगित गाना संगित सही तो आप असोशेटेड ता अप्रे मोडन म्यूजिक हमें तेखिवा रॉक म्यूजिक ट्रेंट म्यूजिक पॉप म्यूजिक जाज म्यूजिक ब्लू म्यूजिक फिजिडेलिक म्यूजिक ओके तो याकु आमें आओ जो कहुच आमें क्लासिक क्लासिकाल म्यूजिक दीटे टाइप लो हिंदुस्तानी म्यूजिक आउ कानाटिक म्यूजिक हिंदुस्तानी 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 म branch of music focuses more on musical feature and the possibilities of improvisation in it the hindustani branch adopted a scale of suddhaswara sapthaka or the octave of natural note there are 10 main style of singing in hindustani music like like dhrupad dhamar hari khayal tappa chaturang ragasagara tarana sargam thumri etc some of the major style are discussed below so dhrupad wade paat karo hindustani music it is one of the oldest and grandest form of hindustan classical music and find its mansion even in natio sastra you take it 200 vishiru 200 it is said that dhrupada owes his wrote to older form like uh pravandha and dhrupavada the name is derived from dhruva and pada which means that it denote both verse form of the poetry and the style in which it is sung although dhrupad consolidated its position as a classical form of music in 13th century it reached its zenith in the court of emperor akhbar akhbar ko time rhe or akhbar ko court rhe kandhala dhrupad manu taro pura peak stage rhe pahunchi thila to akhbar ko joe diya ame dhekhiwa akhbar was employed and patronized musical masters like baba gopaldas swami haridas and tanshan who was considered to be one of the navaratno or nine jain of the mughal court it is also speculated that vaju vavara sang at the court of akhbar we find evidences of singer who mastered dhrupad in the court of raja manasin tamar in ghalir dhrupad became the major form of singing in the medieval period but fell in the state of decline in 18th century the 18th century it has start kala decline pain then tanshan ko at the picture become so dhrupad is essentially a poetic form that is incorporated into an extended presentation style that is marked by precise and overt elaboration of a rago dhrupad start with alfs which is sung without war the tempo rises gradually it is major part of the performance the alfs evokes a mood in the audience that coincide with the mood of the rago that is chosen so alaf is a pure music without destruction of the word then after sometime dhrupad begin to focus is placed played so tanshan ko vajadivishwarya men dekhiwa in a 16th century musician and one of the navaratno by nine jewel in the court of akhbar akhbar gave him the title mia meaning a learned man a master of the dhrupad music tanshan created several new rago composition by tanshan mainly relate to hindu gods and goddesses and his part uh patrons like emperor akhbar tanshan tom is located at his bar place goalier tapra dekho dhrupad include the sanskrit syllable is the temple origin dhrupad composition usually four to five stanza and performed by duo generally two male vocalists perform dhrupad style of performance tanpura and pakhawaj usually accompany them dhrupad singing can be further divided into four sub-forms on that they perform tapra dekho dagri gharana dagri gharana the dagri gharana the dagri gharana mahani ame konkori pariwa na dagar family sing in dagar bani this style put great emphasis on alaf for several generation men of their family have trained and perform in pair dagars are generally muslim but usually sing hindu text of god and goddesses a prominent duo of dagri gharana is in this generation asan ar gonde cha brother to yaku vesei manrakiya dhrupadar kanne dagri gharana just kaali jani wo dagri gharana taapre dharbhanga gharana taapre betiya gharana taalwandi gharana jodha i chauji paadhiya pae detail tamo paadhi pariwa ta gharana jokohu cha ame gharana system manne kaan gharana is a system of social organization linking musician or dancer by the lineage or apprenticeship and by adherence to a particular particular music style the word gharana manne kaan na family or house urdhure it is typically referred to the place where musical ideology originated a gharana also indicate a comprehensive musicological ideology and differentiate one school from another it directly affect the thinking teasing performance and appreciation of music some of the gharanas well known for the singing hindustani classical music are agra ghwalior indar joipur kirana and patiala okay taapre ame dekhhiwa khayal khayal joa ame paadhi dhile toh khayal ko du derivin chi na idea or imagination ko du parchyan manna ko taru aasi chi the origin of this style was attributed to amir khushro this form is popular among the artist as he has provided greater scope for improvisation then khayal is based on the repertoire or short song ranging from the two to eight line generally a khayal composition is also referred to as a bandhis hussein saha jit ji ki sultanpur sultanate thile gave the biggest patronage to khayal in 15th century one of the most unique feature of the khayal is the frequent use of tarana in the composition in the composition going of this aloof is given much less room in khayal music as compared to dhrupadh a typical khayal performance used two songs bada khayal chhota khayal bada khayal helakon the song in the slow tempo but song in fast tempo chhota khayal then bada khayal kong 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 gari kong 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 k the structure consists of mainly melody usually short repeated many times with variation and elaboration at the former performer's discretion there is a second contesting melody usually with higher note which is introduced one before returning to main melody ྡࡡࡡࡡ તનાણણ કહવરતલે પણાશ્ટ પહરતામ વાશ્ટું આમે पुली फास्ट को जिवाद जो तू आम्ने स्टार्ट करते ले वोकूटू start es 살아्ट करते ले हिंदूस्ता किरू तो हिंदूस्ता किरूने ह settings आम्न कॉछु द्रुपत चतलु द्रुपत पर द्रुपत परे आइदries ल DuA प्रणा, खयल, त do not possible कि अपरे न रोपफोद गयाल तर्णा स्टायल तीन टार्ड आमने देखें यू तर रोत ये लिएट के सल तर्णा स्टभी समय है तो सरे कि अनद हो focus on producing rhythmic matter and hence, the singer need to specialise training and skills in the rhythmic manipulation. तापरे, तरणाव स्टाइल वास इन्वेंट अगेंड अमिर कुष्रो इन 13th to 14th century and was also used by 14th Sikh Guru, Guru Gobind Singh in his composition. Currently, the world's fastest तरणाव सिंगर इस पंडित रतन महन सर्मा अब दा मयवाती घर्ना. The audience at Pandit Motriyam Sangeet Samaroh in Hyderabad gave in the title of तरणाव का बादसा. तो सर्च औरीकतों में देखी परिवा तांको प्रिक्चर, Pandit Ratan Mohan Sarma. Then semi-classical, semi-classical बेशी important हुआ बट ज्यानी थिवा दक्कार जे, एटा जो दी classical music, semi-classical folk music, एई सबु जिनतरू specification जानी थिवा दक्कार. तरणू basically semi-classical style of music based on sorrow, however, they slightly deviate from the standard structure of the rago in the way that lighter version of the rago like Bopali और Malkus are used. They employ lighter version of the tado and use Madhyam और धूर्त लयो. They are faster in tempo. They emphasize more on bhabo and lyrics than Alf, Johar, Jhollo. तो basically चीज़ एतरे पडिवार नहीं, थुम्मुरी वाली जिन्सवर्ची जोटे की mix rago. आउ basically आमरो romantic और devotional nature कुन एकी आमरो थुम्मुरी ही था है. तो दिस वाज इंस्पार्ड भाक्ति मोमेंट and so much that the text usually revolve around the girl's love for Krishna. The language of the composition is usually Hindi in ब्रोजभासा dialect. ताप्रे composition are usually sung in female voice, this is different than other form of थुम्री, is characterized by inherent sensuality. It also allow the singer to improvise during the performance and so they have a greater flexibility with the use of rago. थुम्री is also used as a generic name for some other, even lighter forms such as दाद्रा, हरी, कजरी, सवन, जोलो and च्वेति. So, थुम्री is linked to classical dance, कथग. उस्चे नाशिवो, थुम्री is linked to which classical dance? अंशर अवो, कथग. The main घरणा of थुम्री are based in भारनाशी and लखनौव and one of the most timeless voice of थुम्री is बेगम अपकार, whose household name for the husky voice and boundless range in the singing. Another very famous proponent of थुम्री was गिरिजा देभी of the पुरव अंग of बनाराश घर्ना. ताप्रे तपा, तपा अला, इजे स्टाइल अ प्रिदिम. There is, आव किजी एत्य दर्काने, कोठी तरव, it originated from the false song of the camel leader of south, northwest India, but it gained legitimacy as semi-classical vocal specialty once it was brought to Mughal court of Emperor Mohammed Sa. ताप्रे गजल, गजल is a poetic form that consists of rhythmic copulate and a refrain. With each line sharing the same meter, a गजल may be understood as a poetic expression of the pain of the loss or separation and the beauty of love in spite of that pain. It is said to have originated in Iran in 10th century AD. So, a गजल never exceeds 12 अशर or copulate. The गजल spread in South Asia and 12th century due to influence of Sufi music and courts of the new Islamic Sultanate, but it reached its zenith in the Mughal period. It is said that Amir Khushru was one of the most expounder of the art of making गजल. Many of the major historical गजल poets were either aware of Sufis themselves like Rumi or Hafiz or were sympathized with Sufi ideas and beliefs. गजल not only has a specific form but traditionally deals with just one subject. Love specially an unconditional and superior love. The object of love is often written in manner that make it upon to interpretation. It may be divine or humanly. It depends on the listener what he or she construes. God are upon personified too. It is the branch create music that is played in the traditional octave. The music is Kirti based and focuses more on Saitya or the lyricist quality of the musical piece. The Kirti is highly evolved musical song set to a refrain, Rago and fixed Talo or rhythmic scale. Every composition in the Carnatic style has several parts to it. The Pallavi. The first or the second thematic line of the composition referred as Pallavi. This portion is often repeated in the each stanza. There is considered to be the piece of resistance or best part of the Carnatic composition called Ragam Thanam Pallavi. Where the artist has great scope for improvisation. There are several other components of Carnatic music. For example, the Soro Kalpana which is an improvised section perfumed with the drummer in the mechanism and fast pace. Carnatic music is usually played with Mridangam. The piece of melody's improvisation in free rhythm with Mridangam is called Tanam. But those pieces which do not have a Mridangam are called Ragam. Purondara Dasa is referred to as the Pita Moha or the Father, Grandfather of the Carnatic music. The Carnatic music is called Non-composer of Carnatic music. The Carnatic music is called 1408-1503. The Carnatic music is called 84-64. The Carnatic music is called the Trinity of Carnatic music. Carnatic music. मोथु स्वामी ताप्रें ही सिग्नेचर नेम वाज गुरु भुहा युवाज एल्सव बिना प्लेयर यह जो रेस्पेक्ट आमरो जो ची मोथु स्वामी दिखते को तांका विशरेटा देएची ताप्रें एटी देखो दीटे यहको तेल लुग को कोड़ है अमरो त्यागर प्राजा आउ स्वामा सास्त्रे कि दो मोथु स्वामी देखते दिशिकर सांस्क्रीट तो इट पाट्टेको तमीडीटेल लेखीवो खातारे ताप्रे एटा आहला इंपोटन्ट हिंदुस्तानी म्यूजिक आउ कर्नाटेक म्यूजिक भी सरे कौन-कौन डिफरेंस हच्छे ओके ताप्रे कॉमोनालीटी बिटोइन दा तू सेमिलारीटी कौन अचि फ्लूटेंड भावलीन फ्लूटेंड भावलीन घीटेल यूजिग तो हिंद शबूटन्ट इंपोटन्ट इंफ्लूएंस इंफ्लूएंस को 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 लांग्वेज रहे आरोब पर्शियान अफगानि यतरे बेरियेशन को यहार स्कॉप रहुची बाट एठी less स्कॉप आप इंप्रोवेज़न तर्नो यतरे आमरोपन ट्रेंटी निहाती ने थिवाद अपक्या देन सबस्टाइल डेन सबस्टाइल वूश्टाइल वूज़ेंस अव गर्ना अल्ली वान फर्टिकलर इंस्ट्रुमेंट आर इकुएली इंपोर्टन आज वोकल तो दिया में देखिवा कनाटिक म्यूजिक रे ओर एंफासीस अन वोकल म्यूजिक यहतरे आमें इंस्ट्रुमेंट आओ वोकल जो अची दीजा याकुको इंपोर्टन वेशी दिया हुची सेम रे इन्तु एठी आमरो एंफासीस भोकल म्यूजिक आमें जो कही कोई गितोगा उची जोड़ा ताकु वेशी एंफासीस करा जोँची रागो जो दिया में दिख्या चोड़ा मेजर रागो होची एक रे आमरो टोटाल सेबेंटी टु रागो होची मेन एंफासीस अन मेनली बेस्ट अन दिख्या चुक्त आपरेव फॉल्क म्यूजिक आमें बेसिक पाट वड़ा सभू कोभर कर गली तो फॉल्क म्यूजिक आमें जो प्डूचेव फॉल्क म्यूजिक मने कौन बेखो इंडिया इजा जिजोग्राफिकली दिखरशनेसें इज आप्ड़ी इस एंडाइन ग्रत्रकाजात्र जावाल्माइ्टार and cultivate a Guru-Sissio or rocket mentor addition, the folks tradition is the music of the people and has no hardware and fast rule. they are based on the diverse theme and cool musical rhythm they are also set on the beat so that they can dance oriented. there are several types of folk music associated with a particular stateain ताप्रे बॉल, बॉल बॉल इस नोट अल्ली ए टाइप आप आप मुजीक बट वेंगली रिलिजियोस सेक्ट, दा मुजीक अब बॉल शंगीत इस पर्टिकुलर टाइप आप फॉल्क संग, इस लिरिक्स क्यारी इंफ्लेंस न हिंदू भक्ति मम्में, एंड ए सुफी, ए फ तो आमें कार्नाटिक मुजीक रे जैंदी अलगा देखी थेले, बेसिक इची आमरो नाहीं, तारो कंपोनेंट आमें देखी ले, पलभी, अनुपलभी आउ चरणा, तापरे आमरो कंप्लेट हे गळा, तो बॉल जो बॉल इस ये मुजीक आप वेंगली मुजीक, तो मैं ए उरिक चारी इंफूंस का देखी हिंदू भक्ति मόमेट अपर फॉल गान एक्षम फिल्वाइट संग प्वबिर और कल बोल गान धर मुजिक रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट रिचिंग मैस्टीजिन प्रोशंग इन वेश्ट बेंगल असाम एं ट्रिपुरा दे मेंली बिलॉंग तो आइदर भाष्णवा हिंदू और सुभी मुसलिम सेक्ट दम प्रोमिनेट एक्ष्पनेंट अब दिस म्यूजिक आर्जिवतिन दास पुर्णचंद्र दास लालोन फकिल नावनि दास एंड सनातन दास ठाकूर बोल तापरे वना अन वना अन कर्ण ना जाम्मु कास्मीर वटे फर्क म्यूजिक बेसिकाली वेडिंग टाइम रे एड सब्सक्राइब अला मध्यप्रोदेश महावारतों का असोशेट ही क्योची तापरे पिन्हारी राजस्तान रिलेटेट तु वाटर तो वाटर कंजर्मेंशन जोदिया में कोई परिवा दा सौंग जेरली वाओ वोमन फेचिंग वाटर हम दाने नियर्भाय वेल एंड कैरि विलेज़में वाटर्ट येर्द विलेज वाटर मध्य विल्टे गूजेस मवाट पनिहरी यह असो सेटोड ःच्छान सहुमें था नावं थार्मावर ब्लाव अक्यो पिन्छार्ट राजस्तान संग्य ने शांसरा एंड हैंसर रेंसरों रो रूमांटिक इन ने शौंड they are completing their household work they usually contain four small line of pottery these are usually sung written for marriage pregnancy and also lula viz for children that are pious ongala madhya pradesh love any maharashtra maharashtra roo abhi vithila nani tapre month kodi ochi rajasthan dandia dandia ras gujarat tapre powder it is also a folk type emerging from the state of maharashtra they are usually ballad song for the heroes of past like shivaji the song describes the event of their glorious past and their heroic deeds tapre kamjan parva it is an important pop music from the state of monipur tapre bhavagiti these are emotional songs that are very popular among the masses in kandataka and maharashtra so musically they are very close to gazelle and are sung on a slower pitch they are usually composed on theme around the nature love and philosophy tapre mando kodi goa kola nadlu kolatam andhra pradesh so other major folk music tradition from the country are ii maharashtra sohari jikir jajinda naiyoga hali amelu nilu टोटाल देखिवो तापरे क्लासिकाल लग फॉल्क जो फ्यूजन हला से तरे कॉंड कॉंड हला आम भगजन कोई परिवा जोड़ी भक्ति वो मेंटर चाल से ला मिरा भाई तुलशिदास शुरदास कभीर माने मेजर एक्सपाउंडर थिले शेटे इम्रे तापरे सबद अड़ पर प्रोफट महमद और पर नी अधर मेजर सूफी औ इसलाम सेंट इस इस संग रग और जोड बन जडले वही और हिन्ड पॉड़ी ऑंज़ी और हृंड सम वर्दा अज टोडले इंवर ॉड़ ब़ूजर वज़वाजजर अट ट अवध्यर इंसे लोड़ी इंसे आप अराउंड 8 मेंबो तो कोवाली रपिक्चर देखी पर थो बहुत सारा कोवाली गीतो भी अबे भी चाली ची तो A musical instrument like tabla, dhalak, harmonium are used. The intensity or tempo gradually build up seeking to induce transactional state. It is transactional state, transactional. It is said that Amir Khushru can be credited with the origin of Kowali but it is severely disputed. Major Kowals are the Sabari brother, Nusrat Fateh Ali Khan, Ajij Varsi, etc. So Amir Khushru is intervened a musical instrument, Sahir, a three-time three-strings instrument. So name some other varieties of the fusion of classical and folk are state of origin, Maharashtra, Purpose, Vithala, God, Takkirtan, West Bengal, involve singing and dancing. One of the most famous form of composing music in Bengal, it is recreate the music produced by Nobel laureate, Robindranath Raghur. musical instrument, musical instrument for any music to be created one need to have some semblance of the music instrument. There are four major traditional category of the musical instrument depending upon the type of the instrument that are included in it. They are anadha, these are membrane of form instrument as they contain an outer membrane which is bitten to take out particular musical sound. These are also known as percussion instrument as one has to strike them to generate musical sound. They generally have one or two faces covered with skin. The most unsaid almost this class are Bhumi Dandhubi or the earth drum. So generally the musical instrument included in this category are Tabla, Drum, Dol, Kongo, Mridangam. Then while the Tabla is usually an accompaniment of the most Hindustani classical vocal, the Mridangam is the instrument that accompanies the Carnatic and musical performance. . The most common instrument includes Vansuri, Senai, Pungi, Nimkin etc. . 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 तो यह जो बोड प्लेक्टराल आओ दोज इंस्ट्रुमेंट तो इस्ट्रॉक और स्मॉल हर्मर और पैर अप्टिक्स पर एग्जम्पल गॉतु भाइद्यां स्वरा मंदल तो फॉल्क मुजिक रा इंस्ट्रुमेंट इडियो ची देखे परिवा ताप्रे मॉडर्न डेवल् meजी कि मॉड़ं प्लेवड्यम्ट मॉड थबुडिम्ट पॉल्ट मॉद्यम्ट प्रॉजक ड़्िम्टि自 nor unite them with the theoretical and academic background in the subject. A rise in the institution that try to showcase the artistic genius to the masses by holding upon shows for the public can be seen. सुम अब दा इंपोर्टन्ट डेवलोप्मेंट्स आर गंधर्भव महाद दिब्वयलोय वेडी पॉलुश कर जो स्टार्ट ही तिला संगीत सौमिती संगीत नाटवग एकाडमी डा बहुत इंपोर्टन्ट प्रयाग संगीत सौमिती 1926 रे एस्टाबलीश इतला बोँ पकुरे अलाभाद ताप्रे संगीत नाटवग एकाडमी 1952 रे चला मुजिक ड्रामा द्यान चिन इंडिया तो परफॉर्मिंग आट स्कूप शोर्केश करिया पे आश्टिला। दे अल्शों हाट दाट्रास्क प्रमोटिंग अनर्मॉस टांजिबुल हरिटेज अप इंडिया आज देमुंस्ट्रेट थ्रोध फॉर्म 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 फॉर्मॉजिक, द्यान्स, द्रमा। Maurice College of Music, this is one of the premier institute for studying classical music in India. Legendary musicologist Vishnu Narana Bhatunke founded it in 1926. He went back to his place of origin in Lakshnau and established his school, which would concentrate on the theory of music as well as the practice of singing and playing instrument. It was later renamed as Bhatokhande Music Institute-Dreamed University. Tapre, Spice Masi. Spice Masi, 1977, they started Islam. Kiron said, the whole musical form of this organization is society for promotion of Indian classical music and culture amongst the youth. It began as the voluntary youth movement that grew into plural platform to showcase the culture of India to masses, specially the younger generation who is losing touch with the Indian physical roots. ताप्रे कम्मुनिटी रिलेटेड टूर, आमारो म्यूजिक कोई परिवा जम्ति जोगी, राजस्तान, बागेला, मध्य प्रदेश, बाजीगर, पंजाब, ताप्रे चतुर प्रहार, गटे अनिमाल रो ना. तो एबे, आमें कम्प्लीट कर देले, चाप्टर, वेबे मूं पूस्चन पचर चुन, तो इत रेफरेंस टू कल्चुरेल हिस्ट्री ओफ इंडिया, टिके टाइम ने जाओ, दिमनीट टाइम ने हो, ताप्रा में पूस्चन डिसकुस कर यूँआ, ओके. झाले हो, ताप्रा में पूस्चन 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 पूस्चन, यह इंडिया हो, तो एके. आप दो खो के लेट शार्ट दा कुश्यन से संट अड़ा प्रिविश्चर कुश्यन 2018 थिट्यला उत्रेफरेंस तो कुल्चुराल हिस्ट्री अव इंडिया Consider the following statement Most of the त्यागो राजा कृतिज are devotional song in the praise of Lord Krishna Second, त्यागो राजा created several new raga आनमोचारियो एंड त्यागो राजा are contemporary आनमोचारियो कृत्तो नो एंड devotional song are praised of Lord Vhenko Tesoro अंसर कौनवो कोमेटर वेंसम करो आनमोचार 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 वेंसम्त। प्री ओके टू एंड फर टू एंड फर ताले जो आनम अचरियो त्यागर राजा कोंटेंपरारी नहीं तम्हें देखी दोगों त्यागर राजा गिर्ति डेवर्शनल सौंग इन्दा प्रेज अप कौनौ लॉड कृष्णा नावलगा शेटाल चेक करीगी तम्हें कोहिए भ ओ चरिशंग करों चर्णा निकोंग चर्णा नियास वे जी मुझाल चर्णा अंजेट्वल्य करौं मंगन यास मने कौंग अन्सर ऑट भू खौन्म अटव कोष्णा ट्रूपध अन्सर आव व प बूझकल ट्रणिट्या काई तब्ट्रूपध वित त्रूपध डूब य that has been kept alive for century which of the following statement are correct Drupad originated and developed in the Rajput kingdom during the Mughal period Drupad is primarily a devosional and spiritual music third Drupad alaq use Sanskrit syllable from mantras answer kala boh Drupad bishra meh padi che sao 3 B answer B Rajput no Bota Agro originated Hidla ता पर देखा, question number one Consider the following statement There are five sorrow or not in total Indian music ठीक अची की ता परे उद्धा भर आगा content five not or sorrow अंसर काण आगा अंसर अवो, B Only two, कौन परें न छोटा सोरो अपरे, consider the following statement रागो form the basis of rhythm रागो न ताड़ो ताड़ो become the basis of melody Which of the above are correct अंसर काण आवो अंसर अवो D, okay कौन परें न जोदी alternate करदलो है जगो रागो वाज बेसिस of melody अंड तालो वाज बेसिस of rhythm ताड़ो वाज बेसिस of rhythm तापरे, consider the following statement इन आरो हो, each note is higher than the preceding note इन अबोर हो, each note is lower than preceding note एर अंसर काण आवो आरो हो, माने preceding note to उपर्पु गोला अवर आमने, कमी कमी कोला not lower than preceding one ताले इड़ा काण अबो अंसर C आंसर हो, C which of the following is not सुशिरो बाद्ध्यो साहनाई, फ्लोट, निंकिन, जल्तरं सुशिरो बाद्ध्योरे कोड़ जाओ नी दस नंबर अंसर आवो काण जल्तरं ताप्रे, which of the following folk music is not not correctly match अल्ला, महाराष्ट्रो, बाउल, वेश्ट्बेंकोल ठीकोची डाइक देख चिले, सोहर, बिहार एड़ा ठीकोची की नाई, तालो अंसर कोड़ आवो बोथ 1 and 2 होओ, ना B होओ, ना B होओ not correctly, तालो बीट तो हवो नी आव कोड़ कोड़ अच्छी, सेटू देखाऊ 1 and 2 भी होओ, नी तो अल्ला, महाराष्ट्रो अबो, ना ले सोहर, बिहार हो अंसर कोड़ आवो अंसर आवो, अल्ला, महाराष्ट्रो तो एड़ा, कोड़ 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 आवो, कोमेंट सेक्समें बेंसन करा तापरे नेक्स्ट कुश्चेन पंडित भीमसन जोसी consider the following option पंडित भीमसन जोसी गांगु भाई हंगल, विश्नु पल्लोसकार who of the above belong to किर्याना घरना अब धुरुपद स्टाइल अब म्योजिक आठ नमबर अटावी पोडिचे, धुरुपद टाइमरे पोडिधिला आमें आणसार अवो, वान एन टू भीमसनु पुल्लोसकार्था लेक्किये थिले चेक परिवो, तापरे consider the following statement एर आगो must have at least 5 नोट और शोरो इनीट एर आगो हाज अनली आरहो और असेंडिंग नोट्स पांच्टा नोट्स ना छोटा ना केत्रा नोट्स देखिवो तापरे रागो हाज अनली आरहो और असेंडिंग नोट्स ताल साथ नमर कोण वो साथ नमर येला कोण अल्ली ए तो रागो हाज अल्ली आरहो और आसेंडिंग नोट याकुद यह भूल तो यह और करेक्ट फर्म्ट है तम्हें चेक करीकी पोस्ट करिवो तो अफ्रे अंतरा इस दो फास्ट पार्ट अफ्म्यूजिकल कंपोजिशन मुखडा इस फास्ट लाइन अफ्म्यूजिकल कंपोजिशन मुखड़ और यह बाइन लें फॉस्ट आंचते ले बूर्डै थफास्ट लाइन उपूसिकल कंपोजिशन which of the following is not among the nine रसोज और emotional responses हाश्य, रुद्रो, भीर, आनन्द emotional response पहें इड़ा भी आमें देखी तिले तो हाश्य हावो की ना रुद्रो हावो की भीरो हावो ना आनन्द पोँव Tun and Anando music चेक करें वेड़ा ये पड़ीज़ आमें तो चार नमर देखो इन्दियान अ क्लासिकल म्यूजिक रागोज आर्ड टैनस स्पेसिफिक मूड स्पेसिफिक सीजन स्पेसिफिक और स्पेसिफिक तो चार नमर देखो अंसार अबो खोना अल अब दा एबोर तो एथी कि आमें डिस्कॉस करते ले ता प्रेम आजीरो एबे में कुस्चेन को जिवा तो में कुस्चेन को जिवा गुरू आमें जोस्ट कॉनको पढ़िले पुणि आउथरे क्लासिकल रुपद खयाल एस वुजिन्सो खिला उत्रे आमरे हिंदुस्तानी म्योजिक रे तापर सेमी क्लासिकल स्टाइल तोरण एस वुजिन्सो कनाटिक म्योजिक देखिले तापर फॉल्क म्योजिक तापरे फ्यूजन ऑफ क्लासिकल एंड फॉल्प देन म्योजिकल इंस्टूमेंट भी देखिले modern development in music देखिले community related to music देखिले तो एब आमें देखिवा कॉन ना गत्तो कालीरो कुश्चिन आंसार तो अइड़ा एए कुश्चन लेखो आजूरो कुश्चन तम्हें लेखो आगो ताप्रामें काली रोग अतकाली रोग डिसकोस करी वा एड़ा है तामपानके पेंट टास्क compare and contrast हिंदुस्तानी ख्लासिकाल म्योजिक विद करनाटिक म्योजिक हें वहत इसे थामें डिफरेंस टार टे बुलाइज नहसे नहसे तहरे नो ज़िकित में वाट इंग करिखकी ल कहलगा कोषफ देहीं इस तब नुक फ j через खो नो देहीं कोरें हो किन्तुरा डिटेल नौ पूरा अकुरेयाट कोपी पिल्टों कोई तो तो क्वेंट व्युक्रण से लें स्टॉरि टेलिंग पाई इप पिम्थे देचि पेंटिंग भी सरे जहूं पैंटिंग पाइंट वीर्टींग से लेगुवा जिए स्थेम्, Synthesis of Persian and Indian style of adoption of European style in the late medieval and early modern period are some of the major characteristics of Indian painting. Painting remain arguably only source to gauge the process of standard of the life in Paleolithic and Mesolithic time. Scenes of the painting help to reconstruct the emotional and cultural sensitivity of prehistoric people. So, prehistoric time, we can express the painting, but we can see the painting, the painting, the painting, the hand-linked painting indicates the social life of hunter and gatherer. ताप्रे, spread of Buddhism, जेतावले हैला, भकटकर रूलर विशरे से कहीची, अजन्ता केव कंप्लेक्स कोंड़े ना, अजन्ता केव रो पाट्रोनेज के करते ले, भकटकर रूलर मने करते ले, अजन्ता इस अन्ली सर्भाइबिंग एग्जांपुल अप्टिंग अप्टिंग अप्धार सेंचुरी वीसी एड़ बुधा, जटको एड़ अवधान। आपको एड़ा जात्ता को, माते ज़न्ता सिन्यीर कहिले, मा विडियो देखुते ले, मैं वीडियो देखुते ले, तौमें येमती देख्ँ जो, तो सिये मते कर्को एड़ा, जटको होबनू, एड़ा जात्तों ना, परिभू पहिई न, आम्हें निजैरी ऑज़व पड़ी की तुमा मानों पड़ाउची सेतिवाई यह जो टिकेट के मिस्टेक होची जात्तो को जात्तो को यह टाइप नौ ताप्र देखो बुधिस्ट पेंटिंग करेशिये पोलिसे कहीची चालू क्यो रूलोर कु नहीची ताप्रेश हिंदुएंट जोयन पेंटिंग नहीची मूराल पेंटिंग एट बादामी जोवट ही तारो सोश्याल लाइप कु तारो धिया जाईची देखो एकजामिन दा पेंटिंग पेंटिंग तारो जो टाइम रे फिर्वेलेंट थिला से इटाइम रो जिन्सुग उडाकु शे एथरे भर्ति करची ताप्रे एलों विद अंसेंट एल्ली मेडियार पेंटिंग शुल्तनेट औं गुगल पेंटिंग एल्शो फोग्रेस अप मिनियेचर पामियोला तुस प्रविंशेल स्कूल फेंटिंग इन वेडियमल एरा लाइक भेर स्कूल पेंटिंग राजस्तान स्टाइल और पहरी स्टाइल इन पॉर्ण पारी स्टाइल कोंटिनुड टुटिंग श्टोरी जो भागवात पुरान तो पेंटिंग हैल्टु अब टार्गेट नो थिला अब टार्गेट कोटा चिला मुँँ देखोंचता हुँ टार्गेट थिला कोण ना ब्रीप आउट दा डिफोरेंस इन थेम आप टेक्नीक एंड डेपिक्टेद इन प्री हिस्टोरीक रॉक पेंटिंग बिलोंगिंग तु पलियोलिथिक मेसोलि टाप्रे डी हिट्यायई पिन पटेह माया। तो कि ए इन दित्यृ आई पूरे मिक्टा ले्खिऊम्ज ऑ द देखोंग आनो मुँ स्टोरीक रॉक पेंटिंग इना सब्सट अ गोरे, वynn데े लोहा हिछेट शेजिस मुख ल 2023े ट्रों मु आल्म एटेक्टिंगु ए लॉक्त Various themes and technique are used to prehistoric rock painting, belonging to different period which are as follows. The difference to the आम देखिवा, theme मानको प्रे, it is known whether lower Paleolithic people overproduced any art object. But by the upper Paleolithic period, proliferation of the artistic activity has been observed in India. The subject of their drawing are limited to human figure, human activities, geometric design and symbol. ता आपरे मेसलिथिक एज जेत्ते वड़ा आशिला, Paleolithic मने कॉण, अपर Paleolithic रे सम्झी कीछी, significance development देखा जाई नोथिला. स्टार्टिंग कोट हुएला ना लोयर Paleolithic बड़ोकु. ना ना भूल कोईली मूँ, लोयर Paleolithic बड़ोकु, लोयर ट्रा अप्चली पूरे आगड़ा, ता आपरे अपर, तो अपर Paleolithic पिरियोड जो अचिये, सेटान, जो 40,000 तू 10,000, तो लोयर ट्रा कोडा 40,000 तू सपटे, 50,000, 60,000 BC, तो 40,000 तू 10,000 BC भीतरे अपर Paleolithic जो तरी अमरो इछी activities देखारे लागिला, जिम्ति अमरो drawing of human figure, human activity, geometric design and symbol ता परे Mesolithic पेजरे 10,000 BC to 4,000 BC जो को लोची, निक्स पेजरे विमित को केपरे जम्ति अमरो एजु पेंटिंग थिला, many new themes of the painting such as community dance, family life, etc. the hunting scene were predominantly depicted in which some of the animal painting highlighted the fear of animals but many others show a feeling of tenderness and love for them अप्रयाशला काल्कोलिथिक पेस 2200-700 BC themes of the painting further evolve and are surrounded around the association, contact and mutual exchange of the requirement of the cave-dweller of Dhimbetiko with the settled agricultural community of Malwa Plain So mostly this painting, portrait, pottery, metal tool and common motif such as gross, hatched square, lattices, etc. The pre-historical period is the theme, theme, I am going to tell you about the technique The technique देखो, question जीतलों पढ़िऊओं, detail, sense पढ़िए हों कौन कौन देईची, themes माने कौन, technique माने कौन तमकू जाडिबार हो छे Themes माने कोई-कोई-कोई-Base, कहाँ कूई represent करा जाईची तरो मने basically central ंज इन्सों पड़ा थिला सेंट को जिन्सो को सेंटर्लाइज को रिए गी तीला इंतु टेक्नीक मने को मुना ओव टेक्नीक को यूज करा जिए तिला जेमीदि फ़र्स्ट इंट्रदरक्शन देसे देखा फास्ट देखा आज यह कानवास कोल एपेट्रोग्राफ दूदा तो यह तेक्निक को एब आमें देखिवा, इफरेंस इन टेक्निक, अपर पालियोलिथिक परियोड आर लिनियर रप्रेजेंटेशन अफुज अनिमाल फिगर्स विशन, अलिफंट एंड टाइगर, बिसाइड श्टीक लाइक हुमान फिगर, फ्यू अफ दीज आर वास्पें लेतर, मेसलेथिक, मेसलेथिक पिपलिथ अपरियमर श्टीक कोन काले, तो ग्रीन फॉर्ड बिस इसन बिसक लाइब, अएध राइड कोले, रणिखो, तो राइड राइड श्रू अनिया ती लेखिवा, राइड बिसक्या स्था परियो आडा जिखिआ इसे आर इमान्या ब मैंनर बट पेंटिंग साइज वार स्मॉलर ये जो पेंटिंग साइज ताठू स्मॉल है गला एट मेनी रोक शेल्टर एट भीमबेट को हैंड फ्रेंट फास्ट्रेंट एंड डॉर्ट मेडवाई दा फिंगर्टिफ्स हाब बिन फाउन्ड वाइल देखनीक यूज प्रिवि हिंदुस्तानी एंड क्लासिकल म्यूजिक एड़ा तो में पांचम मिनिट लागी हो जो तो में गूप रेफर करी की लेखे दवो इन्तु नेक्स्ट मूं कुश्चन गटा दाऊशी तेख्या वें ट्रड़े करो दीटा कुश्चन इन इंडियास रीच म्यूजिकल हेरिटे फ्रोटे प्लेस बने फास्ट खयाल थुम्री कॉण तमी बुझिए अब ट्राइ करो तो खयाल अओ थुम्री कॉण तोस्य म्यूजिक को टाइप लो म्यूजिक ताक्कु तम्ये स्टेट बने जेतवले स्टाटिंग करिवो संथि लेक्षिवे बने स्टाटिंग रूं सिग्निफिकान्स नों कमें फिचर सिग्निफिकान्स सबू लेखी परिएगा ओके तार यूज खोटियो उची तो आजी यहती कि नेक्स्ट क्लास्ट रिपणि यां में डिस्कॉस करिवा तो आजी वान आवर वित्रे कॉंप्लीट हेगला पूटि की जल्दी रे कॉंप्ल सिग्निफिकान्स